नमस्कार दोस्तों, Nirala Construction चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों, इस चैनल पे मैं आप लोग के लिए तरह तरह के वीडियो लाते रहता हूँ, तरह तरह का डिज़ाइन दिखाते रहता हूँ, ताकि आप लोग घर बनाने के बारे में सोचें या फिर घर बना रहे हो तो वीडियो को देखते हुए आप लोगों का भी हेल्प किया जा सके। क्योंकि दोस्तों, सारे लोग वैसे नहीं रहते हैं जो कि अपने लिए एक इंजीनियर या फिर एक अच्छा दोस्तों ठेकेदार को हायर कर सके। कुछ लोग ऐसे भी हैं इंडिया में जो लोग खुद से दोस्तों घर बनाते हैं या फिर बनवाते हैं, तो उनके लिए दोस्तों मैं चाहता हूं कि उनको ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प किया जा सके, इसीलिए मैं वीडियो लाता हूं। तो चलिए आज का वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको 40 फीट बाई 40 फीट मतलब 1600 Squarefeet में बने हुए घर और नीचे में दो दुकान का डिज़ाइन आप लोग के सामने रख रहा हूं। दोस्तों, बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम किया गया है। जो भी मिस्त्री ने इस काम को किया है उन्हें दोस्तों तहे दिल से धन्यवाद। अगर आप भी उन्हें धन्यवाद देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स खुला हुआ है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोग को डिज़ाइन की तरफ लेके चलता हूं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं अभी वीडियो में कि मैं आपके सामने इस घर का साइड एलिवेशन का डिज़ाइन रख रहा हूं। दोस्तों, साइड एलिवेशन में भी बहुत अच्छा काम किया गया है। आप देख रहे हैं कि यहाँ पे छज्जा निकालने के बाद वहाँ पे स्लोप डिज़ाइन बनाया गया है। और इस घर का विंडो देखेंगे तो दोस्तों सारा विंडो में एल्युमिनियम स्लाइडिंग डोर के साथ ग्रिल का उपयोग किया गया है और जो रेलिंग है वो भी दोस्तों स्टेनलेस स्टील का ही यूज़ किया गया है। ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि अगर आप इस टाइप का घर बनवाएं तो आपको एक आइडिया दिया जा सके कि ऐसा घर बनाने में दुकान के साथ कितना रुपये खर्च होता है। चलिए दोस्तों, अब चलते हैं हम लोग इस घर के फ्रंट एलिवेशन की तरफ। तो दोस्तों, फ्रंट एलिवेशन का भी क्या कहना, बहुत ही अच्छा यहाँ पे काम किया गया है। बात करते हैं ग्राउंड फ्लोर का, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है दो दुकान जिसमें आपको शटर लगा हुआ मिलता है। उसके बगल में देखेंगे तो हाउस एंट्री पॉइंट, मतलब घर में जाने का जो रास्ता है दोस्तों, उसके लिए एक एंट्री पॉइंट बनाया गया है सुंदर सा। उसके बगल में देखेंगे तो आपको एक मिल जाता है ज़बरदस्त लुक वाला विंडो। मैं आपको जूम करके दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। इसके लिए मैं पहले भी स्पेशल वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप चाहें तो जाकर उसे देखिए, बहुत कुछ उस वीडियो में आपको सीखने को मिलेगा। बात किया जाए विंडो का तो देखिए वहाँ पे आपको ग्रिल भी देखने को मिल रहा है जो कि एमएस का लगाया गया है। और जो आप इस घर का एंट्री पॉइंट का जो डिज़ाइन देख रहे हैं, जहाँ से घर का एंट्री, वहाँ पे चैनल गेट का भी यूज़ किया गया है। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए दोस्तों आप अंदाज़ा लगाइए कि अब तक कितना रुपया खर्च हुआ होगा, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको ऊपर की तरफ लेके चलता हूं। तो फर्स्ट फ्लोर पे आपको मिलता है दोस्तों बालकनी, आप देख सकते हैं, जहां पे आपको स्टेनलेस स्टील का जो रेलिंग है उसका इस्तेमाल किया गया है। अगर आप भी स्टेनलेस स्टील का रेलिंग का उपयोग करते हैं तो आपको इसमें जंग लगने का जो चांस रहता है वो ना के बराबर होता है और इसमें मेंटेनेंस भी नहीं है। हालांकि ये एमएस का ग्रिल से हल्का कमज़ोर ज़रूर है। फर्स्ट फ्लोर की तरफ देखिए तो दोस्तों आपको मिल जाता है, बाएं तरफ देखेंगे तो आपको मिल जाता है छज्जा स्लोप डिज़ाइन का, उसमें तीन बीट आपको देखने को मिल रहा है। और उसके दोस्तों दाहिने तरफ आएंगे तो फिर आपको मिलता है विंडो सनसेट का डिज़ाइन, जो कि नीचे की तरफ आपको भी देखने को मिला था और सेम डिज़ाइन को भी ऊपर में उपयोग किया गया है। उसके नीचे देखेंगे दोस्तों विंडो में तो आपको एल्युमिनियम स्लाइडिंग डोर का यहाँ पे विंडो देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको बाहर से देखेंगे तो आपको ग्रिल का डिज़ाइन भी देखने को मिल रहा होगा। एक सिंपल सा ग्रिल का डिज़ाइन यहाँ पे रखा गया है, जो कि इस घर का जो लुक है उसे और भी कई गुना तक बढ़ा रहा है। तो देख लीजिए रेलिंग का डिज़ाइन दोस्तों एल शेप में आपको देखने को मिलेगा, मतलब साइड की तरफ भी और फ्रंट की तरफ भी इसे कंटिन्यू किया गया है। देखिए दोस्तों छज्जा भी निकाला गया है कैंटिलीवर बीम के सहारे। नीचे वाला जो ग्राउंड फ्लोर का छज्जा है उसे सिंपल निकाला गया है और ऊपर वाला जो छज्जा है फर्स्ट फ्लोर के ऊपर वहाँ पे देखेंगे तो आपको आर्क टाइप का डिज़ाइन, कर्व डिज़ाइन देखने को मिलता है और तरह तरह का वहाँ पे कट्स लगाया गया है इस घर का जो खूबसूरती है उसे बढ़ाने के लिए। तो देख लीजिए दोस्तों कुछ इस टाइप से ज़बरदस्त तरीका से यहाँ पे घर का काम किया गया है। मैं हल्का जूम करके दिखा दे रहा हूँ, अगर आप बनाना चाहें तो इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। मैं डेली बेसिस पे आप ही लोग के लिए वीडियो लाता हूं ताकि आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प किया जा सके, डिज़ाइन दिखाया जाए, कितना पैसा लगा वो भी मैं आपको बताता हूं और किस तरीके से काम करवाना है वो सारी चीज़ें मैं आपको डेली बेसिस पे बताते रहता हूँ। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि इस घर को बनाने में कितना रुपया लगा। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं कि इस घर के नीचे दो दुकान भी आपको देखने को मिल रहा है। सारा चीज़ें मैं सारा काम आपको दिखा दिया हूं। और इस घर में दोस्तों टाइल्स और मार्बल के साथ दोस्तों ग्रेनाइट का भी यूज़ किया गया किचन में। आने वाले दिन में मैं आपको इस घर का वॉक थ्रू भी दिखाने वाला हूं। अब बात कर लेते हैं कि इस घर को बनाने में अब तक कितना रुपया खर्च हुआ है। तो दोस्तों इस घर को बनाने में अब तक साढ़े अट्ठाईस लाख रुपया खर्च हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, साढ़े अट्ठाईस लाख रुपया खर्च हो चुका है। साढ़े अट्ठाईस लाख के बाद में आप भी अगर घर बनाना चाहेंगे तो इस तरीके का घर दो दुकान के साथ आसानी के साथ बनवा सकते हैं। हालांकि ये जो रेट है वो मैं अपने यहाँ का बता रहा हूँ, हो सके अगर आप मेरे स्टेट मेरे डिस्ट्रिक्ट में नहीं रहते होंगे तो थोड़ा बहुत का ऊपर नीचे दोस्तों हो सकता है। तो उम्मीद है आप इस वीडियो से कुछ सीखे होंगे। अगर इस वीडियो से आप कुछ सीखे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं आप ही लोग के हेल्प के लिए डेली बेसिस पे वीडियो बनाता हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए इंजीनियर प्रभात को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।